असलाम उलेकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में आप जान पाओगे कि किस तरह हम अन्रीडेबल ड्राइव को दुबारा से ठीक कर सकते हैं जब आप अन्रीडेबल ड्राइव को ओपन करना चाहते हैं तो आपके पास इस तरह का मैसेज यो होता है f drive is not accessible या फिर जो भी नाम drive का हो the file or directory is corrupted and unreadable तो दोस्तों इसके कई तरीके हैं सबसे पहले आप इधर start पे right click करें और disk management इधर क्लिक करें आप जख सकते हैं कि हमारी मतलूबा drive f इधर show हो रही है raw file में हालांके यह भी एक ntfs drive है तो सबसे पहले आप चेक कर सकते हैं command prompt के मदल से run as administrator yes check disk space f यह जो भी आपकी कॉलां स्पेस slash f और enter कर दें तो जो भी problem आपकी drive में होगी वो solve हो जेगी अगर solve नहीं होती तो आपने क्या करना है simply google में जाना है और new tab में type करें a o m e i partition assistant और enter कर दें कोई भी इधर से link select करें download freeware डाउनलोड आफ्टर डाउनलोड इसको इनस्टाल कर लें ओपन येस ओके लेंगुज को छूस किया इस किप कर दें नेक्स्ट आई accept next कर दें next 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 create a desktop icon okay next कर दें install ओके जी run this program finish कर देते हैं जी दोस्तों हमने क्या करना है जिस partition को आपने recover करना है उदर right click करें advanced और check partition और first option को चूज करें check partition and fix errors okay कर दें दोस्तों आपके data की length के हिसाब से यह time लेगा तो चलिए इसको trim करते हैं मिलते हैं after recovering check disk has completed successfully okay कर दें अब हम एक दफ़ा अपने system को restart करेंगे जी दोस्तों after restart हमने एक दफ़ा F4 से again recover किया था hard को तो उससे हमें यह benefit मिला AOMEI install करने के बाद कि अब हमारे पास raw नहीं बलके NTFS में drive मुझूद है और NTFS show भी हो रही है अब हमने क्या करना है search में type करना है cmd और run as administrator में open कर देना है ओके अब हम type करेंगे check disk space slash f space f colon एंटर कर दें थोड़ा वेट करें अब जी दोस्तों अब क्मांड प्रांप्ट को एक्जिट करते हैं एक्जिट एंटर क्मांड प्रांप्ट को एक्जिट करके हम this PC में जाएंगे और corrupted drive पर right click करके properties में जले जाएंगे security एडवांस चेंज इधर हम कंप्यूटर का नेम टाइप करेंगे एडवांस में जाएंगे और इधर से हम तलाश करेंगे यूजर या फिर हाँ यह रहा यूजर्स ओके चेक नेम ओके कर देंगे एड़ सेलेक्ट अप्रिंसिपल यूजर्स ओके ओके फुल ओके कर देंगे यूजर्स अब देख सकते हैं कि मारे पास एक एक्स्ट्रा अक्सेस क्रियेट हो चुकी है अब हम क्या करेंगे अपलाई कर देंगे ओके ओके और ओके और आप देख सकते हैं कि हमारी ड्राइफ कामयाभी से ओपन हो चुकी है उमीद है आपको आज की वीडियो काफी पसंद आएगी मिलते हैं इंशालाँ नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए आपके आपके